हाँ, मायके वाले तो इतने गरीब हैं कि उन्हें ढंग का खाना तक नसीब नहीं हो पाता। और ये है महारानी ससुराल में रोज नए नए पकवान बनाने का हुक्म फरमाती है, जैसे जेठानी छोड़ सास हो।
सुधा कविता की जेठानी थी और घर को संभालने की ज़िम्मेदारी उसी के कंधों पर थी। भले ही वह गरीब घर से थी, मगर अपने गुणों और खूबसूरती में उसकी कोई होड़ नहीं कर सकता था। और काफ़ी पढ़ी लिखी होने के साथ साथ स्वभाव से नम्र और मिलनसार थी। बस इसीलिए उसकी सास शारदा उस पर कविता से ज़्यादा भरोसा करती थी।
माँ जी, आज खाने में क्या बनाऊँ? कविता, एक काम करो, कढ़ी चावल खाए बहुत दिन हो गए हैं, इसीलिए आज कढ़ी चावल बना लो। क्यों माँ जी, ठीक कहा ना?
अरे, तूने कहा है तो ठीक ही कहा है। कविता बहू, कढ़ी चावल ही बना लो। कविता मन ही मन में बोली,
हाँ, कढ़ी चावल ही बना लो, इसे तो घर की महारानी बना रखा है और मुझे रसोईया। मैं भी देखती हूँ यह कब तक महारानी बनकर रहती है।
कविता के अमीर मायके से होने पर भी उसे ससुराल में अपनी जेठानी के जैसा मान सम्मान नहीं मिलता था। इसीलिए वह सुधा से मन ही मन बहुत जलती थी और उसे सबकी नज़रों में गिराने का मौका ढूंढती रहती थी।
मेरा नाम भी कविता है, जिस दिन मौका मिल गया ना, इसकी ऐसी गत बनाऊँगी कि सबकी नज़रों में गिर जाएगी। चली है सास की लाडली बनने। हाँ।
कुछ दिन बाद शारदा के पास सुधा की माँ सरला का फोन आता है। वे कहती हैं, कैसी हो समधन जी? घर में सब ठीक ठाक है ना? सब ठीक ठाक है समधन जी, कहो कैसे फोन किया? वो मैं यह कह रही थी कि सुधा के पिता की तबीयत खराब चल रही है। उनका सुधा से मिलने का बड़ा मन है। एक हफ़्ते के लिए भेज दो तो बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। हाँ हाँ, भेज दूँगी। सुधा और अंशु दोनों को भेज देती हूँ। सुधा के एक हफ़्ते के लिए उसके उसके मायके जाने की बात सुनकर कविता मन ही मन खुश होते हुए कहती है,
हाँ, जेठानी को नीचा दिखाने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। मैं भी देखती हूँ कि अब इस घर में इसकी कदर कौन करेगा।
यही सोचकर कविता चेहरे पर अपनेपन की मासूमियत का ढोंग कर अपनी सास से कहती है,
माँ जी, आप कहें तो मैं भी जेठानी जी के मायके हो आऊँ। इस बहाने मुझे इनके परिवार से मिलने का मौका भी मिल जाएगा।
अगर तू यही चाहती है तो हो आ सुधा के मायके, घर का काम मैं देख लूँगी। शारदा यह कह ही रही होती है कि तभी उसके ससुर घनश्याम आ जाते हैं। वह शारदा को पचास हज़ार रुपए देते हुए कहते हैं,
ये पचास हज़ार रुपए रखो।
दस दिन बाद दुकान की किस्त जमा करवानी है।
ठीक है जी। सुधा बहू, इन पैसों को अपनी अलमारी में रख लो, जब तुम्हारे ससुर जी मांगे उन्हें दे देना। सुधा को अलमारी में पैसे रखते देख उसकी देवरानी कविता कुछ सोचते हुए मुस्कुराने लगती है।
मिल गया आइडिया। अब तो जेठानी जी को मेरी बुरी नज़र से भगवान भी ना बचा पाएगा।
फिर अगले दिन जैसे ही सुधा अपने मायके जाने के लिए तैयार होती है, कविता मौका देखकर अलमारी से पैसे चुराकर सुधा के बैग में छिपाकर रख देती है।
जेठानी जी की भैंस तो समझो गई पानी में। अब तो इन पर पक्का चोरी का इल्ज़ाम लगेगा। जेठानी जी रोएँगी, गिड़गिड़ाएँगी और मुझे मज़ा आ जाएगा। <laughs>
सुधा, अंशु और कविता तीनों दोपहर तक गांव पहुंच जाते हैं। सुधा के मायके पहुंचते ही कविता उसे नीचा दिखाने की कोशिश में लग जाती है। सुधा की छोटी बहन निशा उनके लिए पानी लेकर आती है तो कविता उसके कपड़ों को देखकर अचंभित हो जाती है। बात यह थी कि निशा ने जो सूट पहना था उस पर कई जगह थिगली लगी थी। उसके ऐसे कपड़ों को देख कविता अचंभित सी होते हुए अपनी जेठानी पर व्यंग कसती है।
एक बात बोलूं दीदी, तुम तो ससुराल में एक से एक अच्छा कपड़ा पहनती हो और यहाँ मायके में तुम्हारी बहन फटे पुराने कपड़ों पर पैबंद लगाने को मजबूर है। क्या आप इसे नए कपड़े खरीद कर नहीं दे सकती? मैं आपकी जगह होती तो निशा को कभी ऐसे कपड़े ना पहनने देती। हाँ, गरीब बाप की बेटी है, सादगी में रहेगी तो ही काम चलेगा। इसकी शादी हो जाएगी तो इसे भी मेरी तरह मन चाहा ओढ़ने पहनने का मौका मिल जाएगा।
यह कहकर सुधा अपने पिताजी के कमरे में जाकर उनका हालचाल पूछने बैठ जाती है और तभी सुधा की भाभी सीमा चाय लेकर आ जाती है और कहती है,
लो दीदी, चाय पी लो और साथ में गर्मा गर्म आलू पालक का पकौड़ा खाओ। हाँ, आलू पालक? मैं तो बस पनीर के पकौड़े ही खाती हूँ, क्योंकि हमारे मायके में पनीर से कम पकौड़ा तो कभी बनता ही नहीं है ना। खा लो दीदी, भाभी बहुत अच्छे पकौड़े बनाती हैं, इनके आगे तुम्हारे पनीर पकौड़े फेल हो जाएंगे। कभी खाए तो नहीं है ऐसे पकौड़े, पर चलो तुम कहती हो तो ट्राई कर लेती हूँ।
अगले दिन सुधा नहाने जाने से पहले बैग से कपड़े निकालती है तो उसे अपने कपड़ों में पचास हजार रुपए मिलते हैं। सुधा बैग में पैसे देख भौचक्की रह जाती है और सोचती है,
अरे ये तो वही पचास हजार हैं जो माँ जी ने मुझसे रखवाए थे।
पर यह मेरे बैग में कैसे आए? गलती से आ गए होंगे। माँ जी को फोन करके बता देती हूँ। अरे उसकी भी क्या ज़रूरत है, बाबूजी को दस दिन बाद ही इन पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, इससे पहले तो मैं लौट ही जाऊंगी।
यही सोचकर सुधा उन पैसों को निकालकर अपनी माँ को देते हुए कहती है,
माँ, गलती से ये पचास हजार रुपए मेरे बैग में आ गए हैं, इन्हें रख दो, मैं ससुराल लौटते वक्त ले जाऊंगी।
इतने सारे रुपए तुम्हें साथ नहीं लाने चाहिए थे, तुम्हारी सास को पता चला तो न जाने क्या सोचेंगी।
कुछ नहीं सोचेंगी माँ, उन्हें भरोसा है मुझ पर।
कविता मन ही मन में सोचती है,
मगर मेरे रहते यह भरोसा कैसे रह सकता है? यह भरोसा तो टूट गया समझो। <laughs>
मन ही मन यह कहकर कविता तो जैसे फूली नहीं समाती। उसे लगता है कि वह अपनी सास को जैसे ही फोन करेगी, सुधा पर तो बिजली ही टूट पड़ेगी। उसके साथ साथ उसके मायके वालों को भी नीचा देखना पड़ेगा। यही सोचकर कविता अपनी सास को फोन करके एक की दो लगाते हुए कहती है,
माँ जी, आपकी समझदार और लाडली बहू तो चोरनी है, चोरनी। ससुराल का माल लूट कर मायका भरने पर लगी है।
यह क्या कह रही हो बहू?
मैं सही कह रही हूँ माँ जी, वो आपने जो पचास हजार रुपए इनसे रखवाए थे ना, वो फुर्र हो गए हैं। इन्होंने चुपके से लाकर अपनी माँ को दे दिए, चोरनी कहीं की।
यह तुम कैसे कह सकती हो?
क्योंकि मैंने रुपए देते इसे अपनी आंखों से देखा है। अपनी माँ से कह रही थी कि तुम ये पैसे रख लो, कोई मुझसे पूछेगा तो कह दूंगी कि चोरी हो गए होंगे।
सुधा ऐसा करेगी मैं तो सपने में भी नहीं सोच सकती। एक काम करो, तुम दोनों आज ही घर लौट आओ, मैं घर आकर ही क्लास लूंगी उसकी। शारदा के यह कहने पर सुधा और कविता तुरंत वापस लौट आती हैं। कविता मन ही मन खुश हो रही होती है कि आज तो उसकी जेठानी को सबके सामने नीचा देखना ही पड़ेगा।
देखना अब माँ जी इसकी कैसे क्लास लेती है, आज तो मजा आएगा।
मगर जैसे ही वे घर पहुंचती हैं, क्लास सुधा की नहीं बल्कि खुद कविता की ही लगती है। सबके सामने नीचा सुधा को नहीं बल्कि कविता को ही देखना पड़ता है। तू जेठानी से जलती जरूर थी, पर उसे नीचा दिखाने के लिए ये सब करेगी मैंने सोचा ना था। रुपए खुद चुराकर इसके बैग में रखे और चोरी का इल्जाम इस पर लगाया।
आप ये क्या कह रही हैं माँ जी?
सही कह रही हूं मैं। मैंने तुझे यह सब करते अपनी आंखों से देखा था। मैं बस इसीलिए चुप रही कि देख तो लूं आखिर तू चाहती क्या है।
यह सुनकर तो कविता की हालत रंगे सियार सी हो जाती है। असलियत सामने आते ही वह रो रो कर माफी मांगने लगती है और कहती है,
अरे मुझे माफ कर दो माँ जी, मैं जेठानी जी को नीचा दिखाने के चक्कर में खुद सबकी नजरों में गिर गई। मैं आगे से शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगी। माँ जी, कविता ने अपनी गलती मान ली है, अब तो इसे माफ कर ही दीजिए ना।
तू कहती है तो मैं इसे माफ कर देती हूँ, वरना आज इसे हमेशा के लिए इसके मायके भेज देती। यह कहकर शारदा कविता को माफ कर देती है और उस दिन से कविता अपनी जेठानी के साथ मिलकर रहने लगती है। रिया और सांची दोनों बचपन की सहेलियां थीं। वो स्कूल से कॉलेज तक हमेशा साथ रहीं। अब वो दिन आ चुका था जब उन दोनों को अलग-अलग रास्ते पर जाना था। सांची की शादी होने लगी। बारात दरवाजे पर आने वाली थी और सांची का चिंता के मारे बुरा हाल हुए जा रहा था।
आखिर बात क्या है सांची, तू इतनी परेशान क्यों है? एक तू ही तो है जिससे मैं अपने दिल की बात बता सकती हूँ रिया। निमेश को मैं बहुत चाहती हूँ, वह भी मुझे चाहता है, लेकिन डर के मारे किसी से कह नहीं पाई। मुझे अभी-अभी उसकी चिट्ठी मिली है कि अगर मैं शादी से पहले उससे नहीं मिली तो वह अपनी जान दे देगा। वह भी मुझे बहुत प्यार करता है रिया, मुझे किसी भी हालत में उसके पास जाना होगा। कैसी बात कर रही है सांची, बारात आने वाली है। अगर ऐसे समय में तू यहाँ से चली गई तो तुम्हारे परिवार की इज्जत का फलूदा बन जाएगा। तू सब संभाल सकती है रिया, जब तक जब तक मैं वापस ना आऊं तब तक तुम दुल्हन बनकर बैठ जाओ। बस कुछ ही देर की बात है, तुम संभाल लो रिया, मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगी।
रिया को सांची की बात माननी पड़ी और वह दुल्हन बनकर घूंघट निकालकर बैठ गई। कुछ ही देर बाद बारात आ गई। दूल्हा मंडप में बैठ गया। विवाह का शुभ मुहूर्त था, लेकिन सांची अभी तक नहीं आई। रिया ने सोचा,
हे भगवान, सांची को जल्दी से भेज दो वरना आंटी अंकल की इज्जत खराब हो जाएगी और, और साथ में मेरी जिंदगी भी। कहाँ रह गई सांची, अब तो आजा।
विवाह का मुहूर्त निकला जा रहा है, जल्दी से कन्या को लेकर आइए।
कुछ लड़कियां अंदर गईं और रिया को सांची समझकर मंडप में ले आईं। रिया सोचने लगी,
मैं अब क्या करूं? मंडप में गई तो आज मेरी शादी दीपक के साथ हो जाएगी। वह तो मुझे पहले ही काला कलूटा लगता है। सांची तो सांवली है, इसलिए दीपक के साथ वही अच्छी लगेगी। भगवान जी मुझे बचा लो, कहीं ये काला कोयला मेरा पति ना बन जाए। एक काम करती हूँ, हाँ आंटी अंकल को सब कुछ सच बता देती हूँ। हाँ।
अरे नहीं, अगर मैंने उन्हें बता दिया तो ये लोग सांची को तो मार ही डालेंगे।
रिया बहुत मुसीबत में थी, बहुत देर हो गई, पर सांची नहीं आई। पंडित जी ने कहा,
अब वर और वधू फेरों के लिए खड़े हो जाइए।
रिया की आंखों में आंसू थे। वह अपनी सहेली के लिए अपना जीवन बलिदान कर रही थी। कुछ ही देर में फेरे हो चुके थे।
अब वर वधू के गले में मंगलसूत्र पहनाए और उसकी मांग भर दे।
दीपक ने उसे मंगलसूत्र तो पहना दिया, लेकिन जैसे ही उसने मांग भरने के लिए रिया का घूंघट उठाया तो उसका चेहरा देखकर सब चौंक गए। एक औरत बोली
अरे ये तो रिया है, सांची नहीं है। सांची कहाँ गई? सांची कहाँ गई?
तो दूसरी बोली,
ये क्या हुआ? दीपक से रिया की शादी हो गई।
इससे पहले कि रिया सबके सवालों के जवाब देती, सांची आ गई, लेकिन तब तक सब खत्म हो चुका था। रिया और दीपक की शादी हो चुकी थी। अब रिया दीपक की पत्नी थी। सांची को सबसे बहुत भला बुरा सुनना पड़ा। अब रस्म के अनुसार रिया के माता पिता को समझा बुझाकर रिया की विदाई कर दी गई। दीपक ने पूछा,
रिया, क्या तुम इस शादी से खुश हो?
मैं और खुश? इतने काले गलूटे पति के साथ मैं कैसे खुश रह सकती हूँ? मैं क्या, कोई लड़की खुश नहीं रह सकती। काश सांची ने मुझे इस मुसीबत में न फंसाया होता।
तभी दीपक की मां सुरेखा आ गई और बोली, बहू, मेरे दीपक के भाग्य में तुम लिखी थी, सांची नहीं, नहीं तो ऐसा कभी नहीं होता। अब जो भी है ये ही तुम्हारा भाग्य है, इसे स्वीकार करो।
हे भगवान, ये तो इसकी माँ भी काली है। जब इंजन ही काला है तो डिब्बों के बारे में क्या ही कहूँ। मुझे क्या पता था कि मेरा भाग्य काली रेल में बैठकर सफर करेगा।
दीपक की छोटी बहन मधु दौड़ती हुई आई और रिया को चॉकलेट देती हुई बोली,
भाभी ये लो, मैं आपके लिए चॉकलेट लाई हूँ। अरे दीपक, ये तो तुम्हारी बहन भी काली है। इसका मतलब इस घर में सभी काले हैं।
इतना कहते ही बिजली चली गई। रिया जैसे ही इधर उधर चली, वह सुरेखा से जा टकराई। अरे ये क्या हुआ, मेरा सिर फोड़ दिया।
मैं क्या करूं माताजी, जहां इतने काले लोग रहते हो वहां मुठभेड़ का पूरा खतरा रहता है। अब जल्दी उजाला करो वरना कहीं किसी से टकराकर मेरा सिर ना फूट जाए।
बहुत हुआ रिया, अब बार बार काला काला कहकर तुम हमें इस तरह जलील नहीं कर सकती। मैं तुमसे जबरदस्ती शादी करके नहीं लाया, बल्कि तुमने ही मुझसे धोखे से शादी की है।
रिया जानती थी कि ये सब उसकी गलती से ही हुआ है और इसका दोष दीपक या उसके परिवार को देना गलत है, इसीलिए उसने चुप रहना ही ठीक समझा।
अगले दिन वह सुबह उठी और रसोई में गई तो देखा सुरेखा चाय नाश्ता बना चुकी थी। सुरेखा ने कहा, बहू, आज तुम्हारा पहला दिन है, इतनी जल्दी उठने की क्या ज़रूरत थी? चलो अब चाय पी लो। रिया ने चाय देखी तो नाक मुँह सिकोड़ कर बोली,
उफ, यहाँ चाय भी काली। अब तो लगता है मुझे यहाँ हर चीज़ काली ही मिलेगी। चाय काली, बिस्किट काले और ये चुकंदर के पराठे। सारी ज़िंदगी में अंधेरा कायम हो गया।
कुछ कहा क्या बहू?
आ, कुछ नहीं माँ जी, बस ये ही कह रही थी कि मैं चाय नहीं पीती।
तो क्या हुआ, हमारे घर में क्या दूध की कमी है? ये लो दूध, और अब रोज दूध ही पीना। हाँ। रिया का दिन गुजारना मुश्किल हो गया। वह जल्दी से जल्दी इन काले लोगों से निकलकर अपने घर जाना चाहती थी। ये सब सोचते सोचते रात हो गई। दीपक ने पूछा,
रिया, अब कब तक ऐसे रहोगी? क्या हम अपना जीवन नए सिरे से शुरू नहीं कर सकते?
ज़िंदगी की शुरुआत और तुम्हारे साथ कभी नहीं। हाँ।
ये कहकर रिया करवट लेकर सो गई। रात के दो बज चुके थे। रिया ने सपना देखा, दीपक और रिया दोनों एक हो चुके हैं। उसके बाद रिया ने कई बच्चों को जन्म दिया। वो सारे बच्चे काले रंग के पैदा हुए। उन बच्चों को देखकर रिया की चीख निकल गई। दीपक ने घबरा कर पूछा।
रिया, क्या हुआ? क्या हुआ रिया?
नहीं नहीं, मेरे बच्चे काले नहीं हो सकते। मैं काले बच्चों की माँ कभी नहीं बन सकती।
बच्चे? कैसे बच्चे? किसके बच्चे?
रिया नींद से जागी और रोने लगी। शायद उसे काले पति और उसके परिवार वालों को देखकर गहरा सदमा लगा और वह बीमार पड़ गई। पंद्रह दिन गुजर गए। रिया को तेज बुखार ने बिस्तर से नहीं उठने दिया। दवाइयों का असर भी नहीं हुआ। सुरेखा रात दिन उसकी सेवा में लगी रहती। मधु भी उसके माथे पर पानी की पट्टियाँ रखती रहती और दीपक, उसने तो चिंता के मारे खाना पीना और सोना सब छोड़ दिया।
रिया, मैंने मन्नत मांगी है, जब तक तुम ठीक नहीं हो जाती तब तक मैं अन्न पानी कुछ नहीं लूँगा।
हाँ बेटा, मैं भी नंगे पांव जाकर काली माँ के दर्शन करके तुम्हारे लिए प्रसाद लेकर आऊँगी। रिया जिन लोगों से इतनी नफरत करती थी, आज उनके मन में अपने लिए इतना प्यार देखकर उसकी आँखें भर आईं। वह मन ही मन खुद को कोसती रही। रिया ने बहुत कहा, लेकिन दीपक ने दो दिन तक कुछ नहीं खाया पिया। सुरेखा नंगे पांव जाकर काली माँ के मंदिर से प्रसाद लेकर आई और रिया को खिलाया। रिया की हरकतों से शायद भगवान ही नाराज थे, क्योंकि प्रसाद खाने के बाद वह एकदम से अच्छी होती चली गई।
अपनी सास के पैर में छाले देखकर रिया बहुत दुखी हुई और बोली,
मैं बहुत गलत थी माँ जी, मैंने बस काला रंग देखा, मगर मैं आप लोगों के दिल की खूबसूरती नहीं पहचान पाई। दीपक, दो दिन भूखे रहने से तुम्हारा चेहरा कितना मुरझा गया है। मैं तो तुमसे नफरत करती थी और तुमने मेरे लिए सब कुछ त्याग दिया। कितनी बेवकूफ़ थी मैं जो तुम लोगों के प्यार को नहीं पहचान पाई। अच्छा हुआ जो सांची तुम्हारी ज़िंदगी से चली गई और मैं आ गई, वरना इतना प्यार करने वाला परिवार मुझे कैसे मिलता।
आज मैं बहुत खुश हूं रिया कि तुमने हमें समझा, लेकिन तुम्हारे लिए दुख है कि तुम्हें काला पति और काला परिवार मिला।
तुम चिंता मत करो दीपक, अब मैं ऐसे प्रोडक्ट यूज़ करूंगी कि तुम सब लोग भी मेरी तरह गोरे हो जाओगे।
ये सुनकर सब हंस पड़े। अब गोरी बहू अपने काले ससुराल वालों के साथ बहुत खुश थी।